हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंजलि गलानी। तो अब हम देखने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 24 जो कि किससे रिलेट करता है, बजट वरायन से, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले रिक्वायर्ड पोर्शन रीड करेंगे। उसमें आपको पूछे गए हैं दो क्वेश्चन। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम रीड कर रहे हैं, treating the machine shop fabrication and assembly as a cost centre. तो आपके पास है ना तीन तरीके के डिपार्टमेंट्स दिए गए होंगे या शॉप्स भी बोल सकते हो। तो वो तीनों शॉप्स के लिए वो क्या कह रहे हैं, मशीन शॉप, फैब्रिकेशन और असेंबली, इनको हमें क्या ट्रीट करना है, कॉस्ट सेंटर। तो prepare a cost sheet, cost sheet बनानी है आपको फॉर ईच सेंटर। तो हर एक के लिए, मशीन शॉप के लिए अलग, फैब्रिकेशन के लिए और, और असेंबली के लिए अलग। तो हम देखो हमारा कॉस्ट शीट का फॉर्मेट तो तीनों के लिए सेम होता है, तो सिर्फ हम अलग-अलग ना बनाते हुए हम क्या करेंगे, एक ही पेज पे आप तीन वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करोगे और तीनों की फिगर्स डालते जाओगे, ठीक है। आगे लिखा हुआ है with the help of this information. तो ये आपको नीचे इंफॉर्मेशन दी गई है, उस इंफॉर्मेशन को, अ, ध्यान में रखते हुए आपको कॉस्ट शीट बनानी है। दूसरी एक बात, आपको ये जो वर्ड है ना कॉस्ट सेंटर, इन तीनों को हमने, उन्होंने कहा है कि हम इन्हें कॉस्ट सेंटर ट्रीट कर रहे हैं। इसका मतलब देखो, आपको अगर, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर का अगर आपको कंसेप्ट मालूम होगा तो ये समझना आपके लिए बहुत ही ईजी है। देखो कोई भी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जब होती है, आप कोई भी इंडस्ट्री मान लो जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्री है, तो वो सारे के सारे काम खुद तो नहीं करती, सिर्फ क्या करते हैं, जो हेड होता है अंबानी जी जो हैं वो क्या करेंगे, वो सिर्फ क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं। बाकी के जो सारे काम हैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ डिवाइड की जाती है। जो हेड होता है वो कहता है कि मैं इतनी इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, आप मुझे इतना प्रॉफिट लाके दें। तो प्रॉफिट की रिस्पॉन्सिबिलिटी एक अलग बंदे की होती है। फिर वो प्रॉफिट वाला बंदा किसी को क्या कहेगा, दूसरे एक को, अ, सबॉर्डिनेट को वो रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देगा कि आपको इतने कॉस्ट के अंदर पूरा का पूरा काम करना है, ठीक है। फिर कॉस्ट के अंदर भी देखो, अ, फैक्ट्री ओवरहेड्स अलग होते हैं, फैक्ट्री का काम देखने वाला कॉस्ट अलग होता है, एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा अलग, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का अलग होता है। तो कॉस्ट में भी फर्दर हम क्या करते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दे देते हैं। तो सिर्फ वही चीज़ है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर, कॉस्ट सेंटर, ये वही बात है। तो यहाँ पर क्या किया गया है इस केस में, ये तीनों जो डिपार्टमेंट्स हैं ना, तो इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी दी गई है, कॉस्ट की। तो इसीलिए उन्होंने बोला है कि हमें कॉस्ट शीट बनाकर बतानी है। कॉस्ट शीट मतलब क्या, उसमें हर तरीके के खर्चे आएंगे और कॉस्ट शीट का तो फॉर्मेट आपको पता ही होना चाहिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। वैसे भी इस चैप्टर में आ-, मैंने आपको दो तीन जगह ऑलरेडी कॉस्ट शीट शो कर चुकी हूँ और साथ ही साथ समझाती भी हूँ, तो यहाँ पर भी मैं आपको एक बार वापस से शो कर दूँगी।
ओके, तो आगे क्या लिखा हुआ है? आगे लिखा हुआ है शॉप सुपरिटेंडेंट, I am sorry, ये जो इन्फॉर्मेशन है ना मैं मेन क्वेश्चन रीड करने के बाद ही रीड करूँगी, ठीक है। आगे लिखा हुआ है, सेकंड क्वेश्चन रीड करते हैं, treating machine shop fabrication and assembly as responsibility centre. तो देखो यहाँ पर हम क्या ट्रीट कर रहे थे, कॉस्ट सेंटर, तो इसीलिए वहाँ पर सिर्फ उन्हें क्या बताना था, सिर्फ कॉस्ट शीट बतानी थी। अब यहाँ पर हम इन तीनों डिपार्टमेंट्स को रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर मानते हुए हमें प्रिपेयर करना है responsibility accounting report for shop superintendent. तो हमें बनानी है रिपोर्ट। रिपोर्ट में सिर्फ क्या करोगे आप, टोटल फिगर्स उठाकर लिखते हो, ठीक है। हमें रिपोर्ट बनाकर किसे देनी है, शॉप सुपरिटेंडेंट के पास। ये जो रिक्वायर्ड पोर्शन में आप, मैं आपको एक बार वापस रीड करवाऊंगी, लेकिन उसके पहले अब हम क्या करेंगे, मेन क्वेश्चन रीड करती हैं, ठीक है। तो मेन क्वेश्चन देखो आपका क्या लिखा हुआ है। तो स्टर्लिंग वर्क्स लिमिटेड हमारी एक कंपनी है, उसके फैक्ट्री में तीन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स हैं। तो तीनों प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स के नाम क्या दिए गए हैं, machine shop, fabrication, assembly, which are the responsibility of shop superintendent, ठीक है। तो ये शॉप सुपरिटेंडेंट जो है ना, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इन तीनों प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स की देखरेख करना। ओके, आगे दिया गया है shop superintendent along with the material manager, planning superintendent and maintenance engineer reports to the work manager at the factory. तो अगर इसे डायग्रामेटिकली देखो, मैं अगर बताऊं तो यहाँ पर देखो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, तीन आपके प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, मशीन शॉप, फैब्रिकेशन, असेंबली, ये तीनों किसकी जिम्मेदारी है, शॉप सुपरिटेंडेंट की। तो ये क्या करता है, ये अलॉन्ग विथ, ये इनके साथ मिलकर, किनके साथ मिलकर, मटेरियल मैनेजर, प्लानिंग सुपरिटेंडेंट और मेंटेनेंस मैनेजर, इन तीनों के साथ मिलकर क्या करता है, रिपोर्ट करता है। किसको रिपोर्ट करता है, वर्क्स मैनेजर को रिपोर्टिंग करता है। ओके, तो आगे क्वेश्चन रीड करते हैं। आगे आपको दिया गया है The office administration, sales and publicity comes under sales manager who along with the work manage, manager report who along with the works manager report to the managing director of the company. It means देखो यहाँ पर क्या बोला हुआ है, ये जो ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन, सेल्स और पब्लिसिटी के जो भी रिलेटेड खर्चे होंगे, ये कौन, अ, सेल्स मैनेजर जो है वो सेल्स मैनेजर, वर्क मैनेजर, यहाँ पर ये जो वर्क मैनेजर था ये इसके साथ मिलकर किसको रिपोर्ट करेगा, मैनेजिंग डायरेक्टर को रिपोर्ट करेगा। इन शॉर्ट मैं ये जो फर्स्ट पैरा दिया गया है उसको एक्सप्लेन करती हूँ। आपको दिए गए हैं तीन आपके डिपार्टमेंट्स है और ये तीनों डिपार्टमेंट्स प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास दी गई है, शॉप सुपरिटेंडेंट। और अगर आपको याद होगा तो आपको जो क्वेश्चन नंबर टू क्वेश्चन में पूछा गया था, क्वेश्चन टू का आंसर आपको क्या निकालना था, आपको निकालना था रिस्पॉन्सिबिलिटी रिपोर्ट बनानी थी, और वो रिपोर्ट आपको किसको देनी थी, वो रिपोर्ट आपको देनी थी शॉप सुपरिटेंडेंट को।
इसका मतलब इसका मतलब और ये जो रिपोर्ट कौन देगा, शॉप सुपरिटेंडेंट वर्क मैनेजर को रिपोर्ट देता है, ठीक है। तो और ये जो सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन पब्लिसिटी यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन और सेलिंग से रिलेटेड जो खर्चे होते हैं ना, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, सेल्स मैनेजर की। तो सेल्स मैनेजर और वर्क मैनेजर दोनों मिलकर मैनेजिंग डायरेक्टर को रिपोर्ट करते हैं। तो मेरा इन शॉर्ट क्वेश्चन ये फर्स्ट पैरा समझाने का, इतना एक्सप्लेन करने का मतलब क्या था, देखो आपको क्वेश्चन में पूछा गया था treating machine shop fabrication and assembly as responsibility center prepares a responsibility accounting report to shop superintendent. तो इसका मतलब जब हम क्वेश्चन नंबर टू का आंसर निकालेंगे तब आपको सिर्फ और सिर्फ कौन सी चीज़ें आप कंसिडर करोगे, सिर्फ प्रोडक्शन वाली ही चीज़ें, यानी कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट तक आने के पहले वाली चीज़ें। इन द सेंस प्रोडक्शन की जिम्मेदारी शॉप सुपरिटेंडेंट की है तो उसमें लगने वाला मटेरियल, लेबर और यूटिलिटीज़, या तो सिर्फ इतना ही उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी। तो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी रिपोर्ट में हम कहीं पर भी सेलिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस हमने नहीं लिए हैं, बिकॉज वो जिम्मेदारी किसकी थी, सेल्स मैनेजर की थी। आपको रिपोर्टिंग करनी है शॉप सुपरिटेंडेंट को, तो उसकी रिपोर्टिंग सिर्फ इतने तक ही होगी। आई होप आपको समझ रहा होगा। ओके, अब आगे रीड करते हैं क्वेश्चन क्या दिया गया है। आगे आपको दिया गया है the following data relating to the month's performance. तो आपको ये जो डेटा दिया गया है ना वो मंथ का है, are culled out from the books of the company. ये बुक्स ऑफ कंपनी से आपको डेटा दिया गया है। तो देखो डेटा क्या दिया गया है, आपको दो कॉलम्स दिए गए हैं vertical columns, budget and variance from budget. तो एक तो बजट दिखा लिखा है, दूसरा वेरिएंस बोलो या वेराइंस बोलो। तो वेराइंस फ्रॉम बजट मतलब कि बजट वेराइंस का मतलब क्या होता है, डिफरेंस, ठीक है। तो ये बजट से कितना वैरी कर रहा है, इट मीन्स हमको अगर एक्चुअल निकालना पड़ेगा तो एक बात ध्यान में रखो, हमें बनानी है कॉस्ट शीट। तो कॉस्ट शीट अब आपको दो कॉलम्स बनाने पड़ेंगे, एक तो बजटेड और एक्चुअल दोनों, ठीक है। तो अब बजटेड फिगर्स तो आप ले ही लोगे, अगर आपको एक्चुअल फिगर्स निकालनी है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो वराइंस है आपको दिख रहे होंगे हर जगह पर ए लिखा हुआ है या एफ लिखा हुआ है, ए एफ ए एफ, तो ये आपको दिख रहे होंगे पूरी लाइन अगर आप देखोगे तो ए एफ ए एफ लिखा हुआ है। तो ए का मतलब होता है एडवर्स और एफ का मतलब होता है फेवरेबल। और ये जो हम बात करें, सबसे पहले तो दिमाग में इतना होना चाहिए कि हम बनाना क्या चाहते हैं, कॉस्ट शीट। तो ये हमें सारी जो डिटेल्स दी गई है कॉस्ट शीट की डिटेल्स दी गई हैं।
तो अब एक्चुअल निकालते वक्त आपको करना क्या होगा, जैसे ही मुझे कोई चीज़ बजटेड दी गई है, बजटेड कोई चीज़ दी गई है और मुझे एक्चुअल निकालना है, तो अगर कोई चीज़ एडवर्स होती है तो एडवर्स होती है तो मैं उसे क्या करूँगी, कोई चीज़ एडवर्स होगी तो उसे मैं ऐड करूँगी। ये बजटेड फिगर होगी मेरे पास, सपोज़ कि 200 है और एडवर्स सपोज़ मेरे पास 20 दिया गया है, तो वो मैं ऐड करके मेरी अमाउंट एक्चुअल क्या बन जाएगी, 220 बन जाएगी। अब ऐसा क्यों है, आपको मैंने बार-बार सेंटेंस बोल रही हूँ, ब्रेन में होना चाहिए कि हम कॉस्ट की बात करें, कॉस्ट शीट यानी कि कॉस्ट। तो कॉस्ट एडवर्स कब होता है? कॉस्ट एडवर्स तब होगा जब हमारा एक्चुअल खर्चा ज़्यादा होगा। इट मीन्स एडवर्स कब बोलेंगे, जब एक्चुअल ज़्यादा हो। इसीलिए हम बजटेड में क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। उसी तरीके से अगर, अगर आपको बजटेड दिया गया है फिगर 200 और आपको कोई चीज़ फेवरेबल दी गई है, फेवरेबल दी गई है सपोज 20, तो आपको अगर एक्चुअल निकालना हो तो आप किस तरीके से निकालोगे, आप लेस करोगे, twenty minus, sorry, two hundred minus twenty करोगे तो एक्चुअल आपका 120 आएगा। देखो मीनिंग समझो, फेवरेबल का मतलब क्या, हमारे लिए बेनिफिशियल। तो कॉस्ट के किस कब बोलेंगे हमारे लिए बेनिफिशियल है, जब बजटेड से एक्चुअल कॉस्ट आपको कम लगी हो तभी फेवरेबल बोलेंगे। तो आपको समझ आया, एडवर्स जहाँ जहाँ लिखा हुआ है वो चीज़ें हम ऐड करेंगे और फेवरेबल लेस करेंगे। एडवर्स को ऐड क्यों कर रहे हैं, बिकॉज हमारी एक्चुअल कॉस्ट ज़्यादा आई तो हम उसे एडवर्स कहेंगे। कॉस्ट कभी भी अगर ज़्यादा आती है, कोई सोप आपको टेन रुपीज़ में मिल रहा था पहले, अब ट्वेल्व रुपीज़ में मिल रहा है, तो आप क्या बोलोगे, ये तो एडवर्स है, ठीक है, हमारे लिए बुरा है ना। और अगर प्रॉफिटेबल कब बोलेंगे, अगर हमने बजट किया था टेन रुपीज़ में सोप आएगा, लेकिन वो सोप अब आपको एट रुपीज़ में मिल रहा है, तो हमारे लिए क्या हो गया, बेनिफिट हो गया टू रुपीज़ का, तो उसे हम फेवरेबल कहेंगे। तो टेन में से टू माइनस करेंगे तो एट हुआ। आई होप आपको इतना तो अब समझ आ ही गया होगा। तो अब हम रीड करते हैं। अब देखो जैसे ही आप ये टेबल रीड करते हो ना, तो ये आपको टू पेजेस का टेबल दिया गया है, around one and half pages का। तो आप जैसे ही खर्चे पढ़ते जाते हो तो आपको कॉस्ट फॉर्मेट, कॉस्ट शीट का फॉर्मेट याद है तो आपको उन कैटेगरीज में कॉस्ट को डिवाइड करना होगा। एक बार मैं आपको कॉस्ट शीट दिखा देती हूँ। देखो ये आपको कॉस्ट शीट दी गई है, तो यहाँ पर आपको दिया गया है डायरेक्ट मटेरियल वेजेस एक्सपेंसेस, तो उससे आपका बनता है प्राइम कॉस्ट। प्राइम कॉस्ट में हम फैक्ट्री ओवरहेड ऐड करते हैं, तो यहाँ पर फैक्ट्री ओवरहेड में हमें फैक्ट्री कॉस्ट मिलता है। फिर हम उसमें ऐड करते हैं opening W I P, closing W I P less करते हैं तो हमें फैक्ट्री कॉस्ट मिल जाएगा। फिर एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड ऐड किया जाता है तो हमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिल जाएगा।
उसके बाद फिनिश गुड ऐड करेंगे, less closing stock of finish good less करेंगे तो कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड मिल जाएगा, सेलिंग ओवरहेड लेस करेंगे तो कॉस्ट ऑफ सेल्स मिल जाएगा। अब मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे कि यहाँ पर तो मैंने सिर्फ शॉर्ट में फैक्ट्री ओवरहेड्स लिख दिया है, लेकिन फैक्ट्री ओवरहेड्स में देखो बहुत कुछ आ सकता है। यहाँ मैंने सिर्फ सिंगल लाइन में लिखा हुआ है, तो फैक्ट्री ओवरहेड में आपका डिप्रिसिएशन आ सकता है, आपके जो वर्क मैनेजर होगा, फैक्ट्री में कोई बंदा होगा उसकी सैलरी आप देते होंगे वो आएगा, या फिर देखो एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड में आपका ऑफिस का खर्चा आ सकता है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में आपका पब्लिकेशन का खर्चा, एडवर्टीजमेंट का खर्चा, न्यूज़ का खर्चा, इन द सेंस ये सारी पब्लिसिटी से रिलेटेड जो खर्चे होंगे वो आपके सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड में आएंगे। तो आपको सारे कॉस्ट जो है वो उसके लिए वर्डिंग्स अलग-अलग लिखी होगी, तो आपको इन तीन कैटेगरीज में डिवाइड करना पड़ेगा, कौन सा हमारा कॉस्ट फैक्ट्री कॉस्ट है, कौन सा एडमिनिस्ट्रेशन है और कौन सा सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन है। ठीक है, आई होप आपको समझ रहा होगा। अब हम क्वेश्चन रीड करेंगे। तो सबसे पहले देखो आपको दिया गया है सेल्स कमीशन। तो फिलहाल तो अमाउंट्स को आपने इग्नोर ही करना है, सिर्फ आपने सेल्स कमीशन के बाजू में आप क्या लिख दोगे, सेल्स कमीशन ये हमारा सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड से रिलेटेड है। तो स्मॉल पेंसिल से आपने देखो किस तरीके से लिखना है, ये देखो ये मैंने लिखा है सेल्स कमीशन है एडमिनिस्ट्रेशन एंड सेलिंग ओवरहेड। उसके बाद रॉ मटेरियल, ये तो हमारा प्राइम कॉस्ट का फॉर्म, अ, पार्ट बनता है, ठीक है। लेकिन रॉ मटेरियल सिर्फ मुझे मशीन शॉप, हमारे तीन डिपार्टमेंट्स थे ना, तीन डिपार्टमेंट्स कौन से थे, मशीन शॉप, फैब्रिकेशन और असेंबली। तो देखो ये प्राइम कॉस्ट में आएगा, रॉ मटेरियल प्राइम कॉस्ट में आता है, लेकिन ये एक ही शॉप का दिया गया है, एक ही डिपार्टमेंट का। लेकिन नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ वापस आपको मटेरियल दिया गया है असेंबली और फैब्रिकेशन का, ठीक है। तो ये भी हमारा प्राइम कॉस्ट बन जाएगा। उसके साथ आपको अब दिया गया है publicity expenses, printing and stationery, travelling expenses. तो देखो प्रिंटिंग, पब्लिसिटी, स्टेशनरी और ट्रैवलिंग ये किससे रिलेटेड है? पब्लिसिटी एक्सपेंसेस तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड में आएंगे, प्रिंटिंग और ट्रैवलिंग जो है, ट्रैवलिंग भी सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में आएंगे, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूट करते वक्त आपको ट्रैवलिंग, ट्रैवलिंग का खर्चा लगता है। लेकिन जो प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी है, स्टेशनरी आपके ऑफिस काम में यूज़ होती है, तो इसे हम कहेंगे एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड को हम साथ में ही लिख रहे हैं, उनकी मैंने सब कैटेगरी नहीं की गई बिकॉज देखो ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी रीड कर चुकी हूँ, आंसर मुझे पता है, तो इंस्टीट्यूट ने किस तरीके से सॉल्व किया है मैं वो आपको बता रही हूँ। तो इन दोनों को फर्दर कॉस्ट में कैटेगराइज नहीं किया है, लेकिन अगर आप चाहो सेलिंग को अलग एडमिनिस्ट्रेशन को अलग करना चाहो तो वो भी आप कर सकते हो।
ठीक है। आगे दिया गया है वेजेस। तो देखो वेजेस किसका पार्ट बनता है, प्राइम कॉस्ट का। तो वेजेस मुझे तीनों डिपार्टमेंट्स की दी गई है, machine shop, fabrication, assembly. Material तो ऑलरेडी मैं रीड करवा चुकी हूँ, दो डिपार्टमेंट्स का मटेरियल यहाँ दिया गया है और एक डिपार्टमेंट का ऊपर, तो दोनों की जगह मैंने प्राइम कॉस्ट प्राइम कॉस्ट लिख दिया है। यूटिलिटीज़, यूटिलिटीज़ भी आपको तीनों डिपार्टमेंट्स की दी गई है, तो ये भी मेरा यूटिलिटीज़ प्राइम कॉस्ट का हिस्सा बनेगा। यूटिलिटीज़ मतलब आप एक्सपेंसेस ही समझ कर चलो। उसके बाद, उसके बाद आपको दिया गया है, देखो यूटिलिटीज़ में ही आपको ये तीन, ये मैंने प्राइम कॉस्ट का हिस्सा क्यों लिया, बिकॉज देखो ये डायरेक्टली रिलेटेड टू डिपार्टमेंट है। कोई भी चीज़ अगर डायरेक्टली रिलेटेड है तो उससे हम क्या कहते हैं, प्राइम कॉस्ट कहेंगे। ओके, आगे, आगे लिखा हुआ है, या फिर आप उसे वेरिएबल कॉस्ट भी कह सकते हो बिकॉज वो डायरेक्टली रिलेटेड है। आगे दिए गए हैं मेंटेनेंस, स्टोर्स एंड प्लानिंग। तो मेंटेनेंस, स्टोर्स और प्लानिंग, तो ये कहाँ पर आएंगे, फैक्ट्री ओवरहेड्स में। ठीक है, मेंटेनेंस का खर्चा आपको लग रहा है ये फैक्ट्री में आएगा, स्टोर्स आप सामान रखने के लिए आपको लग रहे हैं तो ये फैक्ट्री ओवरहेड में आएंगे, प्लानिंग का खर्चा फैक्ट्री ओवरहेड में आएगा। साथ ही साथ आपको दिया गया है शॉप सुपरिटेंडेंट ऑफिस, तो उसके शॉप सुपरिटेंडेंट का जो ऑफिस है उसमें आपको सैलरी एंड एक्सपेंसेस, तो सैलरी आप शॉप सुपरिटेंडेंट का आपको याद रहेगा, ऊपर ही क्वेश्चन में लिखा था, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की। तो प्रोडक्शन में काम करने वाले को जो भी आप सैलरी दे रहे हो तो वो कहाँ पर जाएगी, फैक्ट्री ओवरहेड में जाएगी, बिकॉज ये प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को संभाल रहे हैं। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं डिप्रिसिएशन की, तो ये भी फैक्ट्री बाजू में ही लिखा है तो ये फैक्ट्री ओवरहेड में ही जाएगा। Works manager, works manager directly नाम से ही बताया, वर्क्स मैनेजर मतलब क्या, फैक्ट्री मैनेजर। तो उसको जो हम सैलरी दे रहे हैं, सैलरी एंड एडमिनिस्ट्रेशन, तो ये भी फैक्ट्री ओवरहेड का ओवरहेड में आएगा। देखो भले ही यहाँ पर सैलरी एंड एडमिनिस्ट्रेशन वर्ड लिखा है, लेकिन आपको किसको दे रहे हो वो ध्यान में देना है। वर्क्स मैनेजर को दे रहे हैं तो ये फैक्ट्री ओवरहेड का हिस्सा बनेगा। और अगर आप जनरल ऑफिस है तो जनरल ऑफिस की सैलरीज एंड एडमिनिस्ट्रेशन है तो वो एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड का पार्ट बनेगा। और managing director salary and administration, ये दोनों मैनेजिंग डायरेक्टर भी कहाँ में आएगा, किस में आएगा, एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड में आएगा। ठीक है, तो हमने सारे जो कॉस्ट थे ना हमारे पास, ये सारे क्या दिए गए थे, कॉस्ट दिए गए थे, उन्हें हमने उनकी कैटेगरीज में डिवाइड कर दिए। और मैंने आपको बताया कि ये कॉस्ट है हमारे, ये हमारे बजटेड का कॉलम है और ये हमें बताया है कि वेरिएंस कितना है, एक्चुअल और बजटेड में डिफरेंस कितना है। तो हम क्या करेंगे, एक्चुअल फिगर मुझे निकालनी होगी, तो कोई चीज़ एडवर्स है कॉस्ट की तो मैं कॉस्ट को इंक्रीज़ करना पड़ेगा तो ऐड करूँगी, फेवरेबल है तो क्या करूँगी, लेस करूँगी। इसका मीनिंग मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ।
अब देखो, आपको फर्स्ट क्वेश्चन रीड करवाते वक्त मैंने आधा ही क्वेश्चन रीड करवाया था, उसमें उन्होंने पूछा था कि आपको कॉस्ट शीट बनानी है तीनों डिपार्टमेंट्स की, तो नीचे दिया गया है the shop superintendent devotes his, uh, his time amongst machine shop, fabrication and assembly in the ratio of four S two three S two four. ठीक है, तो देखो यहाँ पर जो आपको फैक्ट्री, आई एम सॉरी, ये जो शॉप सुपरिटेंडेंट ऑफिस, ये सैलरी एंड एक्सपेंसेस जो दिए गए थे ना, ये आपको स्प्लिट करके नहीं बताई गई कि मशीन शॉप में कितनी, असेंबली में कितनी, फैब्रिकेशन में कितनी, बिकॉज वो तो एक ही मैनेजर, आप उसको एक सैलरी दे रहे हो, वो स्प्लिट नहीं की गई। तो आपको वो स्प्लिट कर कर बताई गई है कि वो स्प्लिट कौन से रेशो में करनी है, in the ratio of four S two three S two four. ठीक है, तो ये देखो, ये तो हमारा फैक्ट्री ओवरहेड में ये इसका जो है, इसका हमें स्प्लिट, अ, स्प्लिट कैसे करना है, बाइफर-, बाइफर्केशन कैसे करना है, वो क्वेश्चन में ही दिया गया है। रही बात डायरेक्ट मटेरियल की, वेजेस की और यूटिलिटीज़ की, तो ये तीनों डायरेक्टली रिलेटेड है, तो इन, इनका तो हमें देखो अलग-अलग से डिपार्टमेंट वाइज बताया ही है। देखो डिपार्टमेंट वाइज अलग-अलग बताया है। अब शॉप सुपरिटेंडेंट का भी यहाँ पर हमें क्वेश्चन में ही रेशो दे दिया गया है। बाकी रहे ये जो रिमेनिंग जो ओवरहेड्स है, ये रिमेनिंग जो फैक्ट्री ओवरहेड्स हैं, यहाँ पर भी थे ये फैक्ट्री ओवरहेड्स, तो इनको किन रेशो में स्प्लिट किया जाएगा, बिकॉज ये भी तो कॉमन खर्चे हैं ना। इनडायरेक्ट जो खर्चे होते हैं वो कॉमनली यूज़ होते हैं तीनों डिपार्टमेंट्स के लिए, तो इन्हें भी तो स्प्लिट करने के लिए तीनों डिपार्टमेंट्स में बाइफर्केट करने के लिए हमें कुछ ना कुछ लगेगा, रेशियो बेसिस लगेगा। तो उन्होंने देखो क्या बोला है, other factory overhead. Other factory overhead word क्यों यूज़ किया है, बिकॉज शॉप सुपरिटेंडेंट भी हमारा फैक्ट्री ओवरहेड का ही हिस्सा है, लेकिन उसका रेशो, उसका बाइफर्केशन हमें ऑलरेडी बता चुके हैं। अब वो बात करें इसके अलावा, तो इसका means other factory overheads are absorbed on the basis of direct labour in each cost centre. तो हर एक कॉस्ट सेंटर में जो अदर फैक्ट्री ओवरहेड्स है उन्हें किस बेसिस पर अलोकेट किया जाएगा, डायरेक्ट लेबर के बेसिस पर। तो इनका आपको क्या करना पड़ेगा ना, इन सब की आपको एडिशन करनी पड़ेगी। इसीलिए देखो मैंने पहले ही क्या किया था, यहाँ पर तो वर्डिंग मैंने फैक्ट्री ओवरहेड लिखा था, लेकिन ये सब जो है जिनका बाइफर्केशन हमें नहीं पता, तो उनके बाजू में मैंने other factory overhead word use किया है। ठीक है, यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो other factory overhead word use किया है। तो इन सबको आप क्या करोगे, इन सब की एडिशन करोगे और फिर डिवाइड बाय लेबर आवर्स करोगे। तो लेबर आवर्स से डिवाइड करने पर आपको हर किसी कॉस्ट की क्या मिल जाएगी, स्प्लिट करोगे आप डायरेक्ट, देखो on the basis of direct labour. तो डायरेक्ट लेबर के बेसिस पर आपका जो डायरेक्ट लेबर दिया गया है ना, देखो यहाँ पर डायरेक्ट लेबर दिया गया है ये तीनों, तो इनके रेशो में हम क्या करेंगे, इनको स्प्लिट करेंगे, ठीक है, बाइफरकेट करेंगे इसके रेशो में। ओके, तो इनका रेशो ये तो बजटेड वाला हुआ। इसी तरीके से आप एक्चुअल फिगर्स भी निकालोगे तो एक्चुअल की भी जो फिगर्स आएंगी उसके रेशो में एक्चुअल फिगर्स डिवाइड की जाएंगी। आगे रीड करते हैं, आगे लिखा हुआ है office administration and selling and distribution overhead are borne equally by cost centre. और बात कर रहे हैं वो एडमिनिस्ट्रेशन सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, तो देखो ये हमारा administration and selling and distribution का अलग से हमने पार्ट बनाया था। ये देखो ये सारे हमारे administration and selling and distribution, ये सेल्स कमीशन को भी लेना नहीं भूलना, ठीक है, ये दोनों, फिर उसके बाद ये वाले बचे, तो इन सारे कॉस्ट को, इन सारे कॉस्ट का भी हमें बाइफर्केशन बताया है। किस तरीके से इन्हें स्प्लिट, स्प्लिट करेंगे, इक्वली बोला हुआ है। और देखो, देखो मैंने एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड को अलग और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड को अलग क्यों नहीं दिया गया, बिकॉज इनका देखो बेसिस एक ही है, दोनों को इक्वली डिवाइड किया जा रहा है, तो इसीलिए हमने क्या किया था, इनको कंबाइंड ही लिया है। अगर आप चाहो तो इन्हें अलग-अलग भी ले सकते हो। तो अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले तो आपने क्या करना है, फॉर्मेट देखना है। तो फॉर्मेट में अगर आप देखोगे, देखो ये आपको कॉस्ट शीट दी गई है for machine shop, fabrication shop, testing them as cost centre, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था आपके तीन डिपार्टमेंट्स हैं, तीनों की कॉस्ट शीट बनानी है, तो आपको तीन वर्टिकल कॉलम्स बनाने पड़ेंगे। तो तीन तो बनाने ही है, लेकिन आपको याद होगा क्वेश्चन में एक्चुअल फिगर्स नहीं दी गई, बजटेड दी गई हैं। तो हमें जो कॉस्ट शीट बनानी है ना, बजटेड कॉस्ट शीट भी बनानी है, साथ ही साथ एक्चुअल कॉस्ट शीट भी बनानी है। इसीलिए, इसीलिए आपके तीन वर्टिकल कॉलम्स ना बनते हुए छह वर्टिकल कॉलम्स बनेंगे। तो देखो मशीन शॉप, फैब्रिकेशन, असेंबली, तो budgeted actual, budgeted actual, budgeted actual, तो इस तरीके से आपके छह वर्टिकल कॉलम्स बने हैं। ओके, उसके बाद अब बात करते हैं, देखो हमारा कॉस्ट शीट का फॉर्मेट जिस तरीके से होता है, कैसे होता है, direct material, wages, direct expenses जिसे हम यूटिलिटीज़ बोल रहे हैं। तो देखो यहाँ पर आपने लिया डायरेक्ट मटेरियल, वेजेस, यूटिलिटीज़, तो आपका क्या बन गया, प्राइम कॉस्ट। प्राइम कॉस्ट के बाद आपका आता है यहाँ पर देखो फैक्ट्री ओवरहेड। तो फैक्ट्री ओवरहेड में हमने देखा था दो फैक्ट्री ओवरहेड्स है, एक तो शॉप सुपरिटेंडेंट की उसका रेशो हमें बताया गया था, उसके बाद आएगा अदर फैक्ट्री ओवरहेड। तो देखो अदर फैक्ट्री ओवरहेड, तो इससे हमें क्या मिल जाएगा, फैक्ट्री कॉस्ट। आपको देखो कोई भी ओपनिंग डब्ल्यू आई पी या क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी नहीं दिया गया था, तो इसको हमने स्किप कर दिया, तो हमें डायरेक्टली ये नेट फैक्ट्री कॉस्ट मिल गया।
अब बात करते हैं administration and selling and distribution की, ये भी फिश फिनिश गुड भी हमें नहीं दिया गया, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें कॉस्ट ऑफ सेल्स मिल जाएगा। तो देखो यहाँ पर क्या किया, जैसे ही फैक्ट्री कॉस्ट मिल गया उसमें हमने ऐड किया एडमिनिस्ट्रेशन एंड सेलिंग ओवरहेड्स, तो मुझे क्या मिल जाएगा, टोटल कॉस्ट मिल जाएगा। तो अब वन बाय वन देखेंगे। देखो सबसे पहले रॉ मटेरियल की अगर बात करें तो रॉ मटेरियल में आपके क्वेश्चन में जो फिगर्स दी गई है ना, रॉ मटेरियल के अगर आप फिगर्स देखोगे तो ये 900 मशीन शॉप की, असेंबली शॉप की 760, 460, 900, 760 और 460। तो देखो यहाँ पर 900, 460 और 760। उसके बाद आपको देखना है कि अब एडवर्स दिया गया है या फेवरेबल। तो देखो यहाँ पर मशीन शॉप के केस में एडवर्स दिया गया है और यहाँ पर ये मटेरियल के केस में यहाँ पर भी एडवर्स एडवर्स। तो कॉस्ट जब एडवर्स होता है तो हम ऐड करते हैं। तो देखो 20, 40 और 10। तो हमने क्या किया, ये देखो अब ये जो एक्चुअल फिगर्स है तो forty, I am sorry twenty, ten और 40। आपको देखो ये देखना है, बरोबर से आपको देखना है मटेरियल एंड कंपोनेंट। सबसे पहले जो आपको दिया गया है ना, यहाँ पर ऊपर आपको दी गई है मशीन शॉप में 20, यहाँ पर दिया गया है असेंबली का 40 और फैब्रिकेशन का 10। तो देखो यहाँ पर है ना उन्होंने सीक्वेंस चेंज कर दी, पहले फैब्रिकेशन का देने के बजाय पहले असेंबली, यहाँ पर फैब्रिकेशन असेंबली वर्ड यूज़ किया है, तो आपने बरोबर से पढ़ना है। हाँ ये असेंबली का है तो असेंबली में 40 ऐड करना है। आई होप आपको समझ रहा होगा। तो ये देखो हमने एक्चुअल ये बजटेड वाली फिगर ली, उसमें वेरिएंस क्या किया, ऐड किया, तो हमें एक्चुअल फिगर्स मिल गई। उसी तरीके से आप वेजेस की भी करोगे तो वेजेस का देखो आपको दिया गया है 800, 600, 720। तो यहाँ आएंगे हम, ये देखो 800, 600, 720। अब बात करते हैं एक्चुअल की। तो एक्चुअल की अगर बात करें तो यहाँ पर मुझे फेवरेबल, यहाँ एडवर्स एडवर्स, ओके। तो ये मशीन शॉप, फैब्रिकेशन और असेंबली, तो यहाँ फेवरेबल दिया गया है और ये एडवर्स एडवर्स। 10 लेस करेंगे 20 और 10। ये देखो ये 10 इस साइड लेस किया, बाकी 20 और 10 ऐड किया। तो यहाँ पर देखो माइनस साइन है, माइनस किया 800 से, ये 600 में 20 ऐड किया, बिकॉज यहाँ फेवरेबल था तो लेस किया, यहाँ एडवर्स थे तो हमने क्या किया, ऐड किए। उसके बाद यूटिलिटीज़ की बात करते हैं तो यूटिलिटीज़ में अब देखो यहाँ पर दिए गए हैं आपको 320, 470, 560, 320, ये देखो 320, 460, 560, 470। ओके, सीक्वेंस आपको देखना है। सीक्वेंस हमारी यहाँ मशीन शॉप, फैब्रिकेशन, असेंबली है, तो यहाँ पर भी आपकी मशीन शॉप फैब्रिकेशन नीचे दिया गया है असेंबली सेकंड नंबर पे, तो आपको यहाँ सीक्वेंस चेंज की हुई है। डायरेक्ट इस तरीके से फिगर्स उठा के वहाँ लिखोगे तो गलत हो जाएगा, आपको प्रॉपर देखना है। ये असेंबली पहले दिया है, सॉरी पहले मशीन सेकंड असेंबली दिया है, थर्ड फैब्रिकेशन, और यहाँ लिखते वक्त हमने पहले हमारा क्या है मशीन शॉप, दूसरा फैब्रिकेशन है, तीसरा असेंबली है। तो यहाँ की फिगर्स यहाँ, यहाँ की फिगर्स वहाँ नहीं लिखना है, ठीक है, केयरफुली रीड करना है आपको। अब बात रही एडवर्स फेवरेबल की, तो देखो यहाँ पर टेन एडवर्स है और ये दोनों फेवरेबल है, तो टेन को ऐड करेंगे, सिक्सटी और थर्टी को लेस करेंगे। तो देखो यहाँ पर टेन ऐड किया, यहाँ सिक्सटी लेस किया, यहाँ थर्टी लेस किया। ओके, इस क्वेश्चन में बहुत इजी है, लेकिन फिगर्स को उल्टा सुल्टा नहीं लिखना। फैब्रिकेशन की फैब्रिकेशन के कॉलम में लिखनी है, असेंबली की असेंबली के कॉलम में लिखनी है। इसीलिए मैं आपसे कहती हूँ कि प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हो तो हो सकता है इसकी फिगर्स यहाँ लिख दो, इसकी फिगर्स यहाँ लिख दो। तो अगर आप अभी उसको रिटर्न प्रैक्टिस करते हो, अभी मिस्टेक्स कमिट करते हो, तो वो ईजी मिस्टेक्स, ये सिली मिस्टेक्स आप क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट नहीं करोगे। आई होप आप समझ रहे होंगे। आगे रीड करते हैं। आगे आपको दिया गया है तो हमारा प्राइम का कॉस्ट तो हो गया। अब बात करते हैं हमारा शॉप सुपरिटेंडेंट की। तो ये जो हंड्रेड एंड टेन इलेवन हंड्रेड है ना, तो हमें इन्हें किस रेशो में डिवाइड करना था, four S two three S two four में, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर आए हम लोग, तो ये मेरा शॉप सुपरिटेंडेंट है, तो four S two three S two ten, तो four plus three plus four किया तो मेरा आता है इलेवन। तो eleven hundred divided by eleven किया तो इट मीन्स मैंने इस इलेवन हंड्रेड को simply four hundred three hundred four hundred four hundred three hundred four hundred, तो ये देखो बजटेड वाले कॉलम्स मेरे फुलफिल हो गए। अब बात करते हैं एक्चुअल की। तो एक्चुअल के लिए हमें देखना है एडवर्स या फेवरेबल क्या चीज़ दी गई थी। यहाँ फेवरेबल दिया गया है, इट मीन्स ट्वेंटी टू हमारा क्या होगा, ट्वेंटी टू। ये हम क्या करेंगे, फेवरेबल है तो कॉस्ट फेवरेबल यानी कि एक्चुअल कम हुई है इसलिए हमने लेस किया। तो eleven hundred minus twenty two किया तो वन ज़ीरो सेवन एट, बाकी रेशो तो वही रहेगा four S two three S two four. तो सिंपली आपने क्या करना है, one zero seven eight divided by eleven करना है, फिर आपको इस रेशो में स्प्लिट करना है four S two three S two four के रेशो में। आई होप आपको समझ रहा होगा। तो आपको ये एक्चुअल वाली फिगर्स मिल जाएंगी, यहाँ पर मैंने कैलकुलेशन आपको करके बताया है। उसके बाद आते हैं अब अदर फैक्ट्री ओवरहेड्स की बात अगर करें तो इसके लिए देखो यहाँ पर लिखा हुआ है वर्किंग नोट वन देखनी है। तो वर्किंग नोट वन अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको दिया गया है मेंटेनेंस फैक्ट्री, देखो फैक्ट्री ओवरहेड दिया गया है पहली वर्किंग, तो maintenance stores and planning, maintenance stores and planning ये हमने कहाँ से लाया? देखो यहाँ पर ही मैंने आपको लिखवा दिया था, ये जो मेंटेनेंस स्टोर्स एंड प्लानिंग ये तीनों फिगर्स 400, 210, 180, 400, 210 एंड 180, ये तीनों फिगर्स ली। उसके बाद आता है डेप्रीसिएशन और वर्क एस्टैब्लिशमेंट, यहाँ पर दिया गया था डेप्रीसिएशन और ये 3880 एंड 3810, तो 3880 एंड 310, तो यहाँ तक हमारी टोटल कॉस्ट आ गई। अब बात करते हैं एक्चुअल की। तो एक्चुअल के लिए आपको देखना पड़ेगा फेवरेबल या अनफेवरेबल यानी कि एडवर्स। तो देखो यहाँ मशीन मेंटेनेंस के लिए एडवर्स, फेवरेबल, एडवर्स, तो 20 लेस करेंगे, 40 ऐड करेंगे, 20 लेस करेंगे। तो यहाँ पर देखो 20 ऐड किया, 40 लेस किया, 20 ऐड किया, तो ये हमें एक्चुअल फिगर्स मिल गई। सिंपली जो भी बजटेड फिगर है उसमें ऐड या लेस करोगे वरायंस वाली फिगर्स, तो आपको ये वैल्यूज़ मिल गई। उसके बाद अगर हम डेप्रीसिएशन का देखें तो डेप्रीसिएशन में आपको 40 एडवर्स दिया गया है, यहाँ पर भी आपको एडवर्स दिया गया है, तो दोनों में आप क्या करोगे, 40 40 ऐड करोगे। तो देखो यहाँ पर आपने फैक्ट्री में ऐड किया 40, यहाँ पर भी 3810 में 40 ऐड किया तो 3850 मिला, ठीक है। इसी तरीके से आपने दोनों की टोटल ले ली। अब इन्हें आपको क्या बोला गया था, आपको स्प्लिट करना है डायरेक्ट लेबर्स के परसेंटेज में। तो डायरेक्ट लेबर अगर आप देखोगे तो डायरेक्ट लेबर आपने क्वेश्चन में आपको दिए गए हैं, क्वेश्चन में डायरेक्ट लेबर जो लेकिन दिया गया था वो सिर्फ मुझे बजटेड का दिया गया था। ये four eight hundred, six hundred and seven twenty, eight hundred, six hundred and seven twenty, तो इन तीनों की अगर मैं टोटल करती हूँ तो 2120 आता है। तो 2120 से मैंने डिवाइड किया, मल्टीप्लाई बाय 100 किया, तो मुझे परसेंटेज टर्म्स में पता चल गया कि 400% यानी कि मेरा जो eighty four, eight four eight zero है उसका ये डायरेक्ट लेबर का कितना परसेंटेज आता है, 400% आता है। उसी तरीके से एक्चुअल फिगर्स, एक्चुअल फिगर्स भी हम कैलकुलेट कर चुके हैं। ये seven ninety, six twenty, seven thirty कहाँ से आई, ये यहाँ हमने सेवन नाइन्टी, सिक्स ट्वेंटी और सेवन थर्टी कैलकुलेट की थी। इन तीनों की टोटल करेंगे, इन तीनों की टोटल से हमने क्या किया, डिवाइड किया। तो हमने सिंपली क्या किया है, फैक्ट्री ओवरहेड को लेबर से डिवाइड किया तो मुझे परसेंटेज मिल गया। और ये परसेंटेज किस पर है, ऑन डायरेक्ट लेबर। डिवीजन में क्या लिया है, डायरेक्ट लेबर, तो ये किसका परसेंटेज है, ये डायरेक्ट लेबर के ऊपर परसेंटेज है, 400% ऑफ डायरेक्ट लेबर। तो 400% of direct labour it means जो हमारा, जो हमको दिए गए हैं यहाँ पर, यहाँ पर आपको वेजेस दिए गए हैं ना, तो सिंपली ये जो वेजेस है इसका आप हर जगह पर 400% लेते जाओगे। तो ये जो वेजेस है उसका 400%, तो 800 का फोर, फोर पर फोर हंड्रेड परसेंट, उसके बाद सेवन नाइन्टी का four hundred percent. In short आपको मल्टीप्लाई करना है फोर हंड्रेड फोर से, फोर हंड्रेड परसेंट बोला है तो divided by four hundred divided by hundred करोगे तो सिंपली आपको फोर फोर से मल्टीप्लाई करना है। तो eight hundred into four, seven ninety into four, six hundred into four, six twenty into four, seven twenty into four, तो ये सारी जो मुझे वेजेस की फिगर दी गई थी इसको मैंने फोर से मल्टीप्लाई कर लिया। बिकॉज मैंने यहाँ पर क्या किया था, ये जो वेजेस है ना तो ये इसका ये दोनों भी जगह क्या आ रहा है, बजटेड के केस में भी 400 परसेंट आ रहा है और एक्चुअल के भी केस में 400 परसेंट ही आ रहा है। मैंने क्या किया, जो मेरा फैक्ट्री ओवरहेड है वो लेबर के कितने परसेंटेज है उसके ऊपर का रेशो मैंने परसेंटेज टर्म्स में कैलकुलेट किया, तो फिर सिर्फ अब यहाँ पे हर जगह मैंने 400 परसेंट लेती गई। यहाँ तक मेरा आ गया फैक्ट्री ओवर फैक्ट्री कॉस्ट, मैंने सारी टोटल कर दी तो फैक्ट्री कॉस्ट मिल गया सारों की एडिशन करने के बाद। अब उसमें हम ऐड करेंगे एडमिनिस्ट्रेशन एंड सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन, तो उसके लिए हमें इस वर्किंग नोट टू बनानी पड़ेगी। तो देखो वर्किंग नोट टू में आपको आपको क्वेश्चन में दिया गया है वर्किंग नोट टू के अंदर ये देखो ये सेल्स कमीशन लेनी है, उसके बाद printing stationery and travelling expenses लेना है। साथ ही साथ ये आपको लास्ट कॉलम में दिया गया था general office and selling distribution, ये मैनेजिंग डायरेक्टर सैलरी, ये सभी एक्सपेंसेस आप ऐड करोगे तो ये देखो ये सारे आप आपने एक्सपेंसेस यहाँ लिखना है। अब मैं ये वापस से एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ, एडवर्स माइनस ये जो एडवर्स होगा तो ऐड करोगे, फेवरेबल होगा तो लेस करोगे। तो उसके बाद ये जो आपको टोटल फिगर्स आती हैं इनको इन्होंने बोला था इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो डिस्ट्रीब्यूट इक्वली मतलब यहाँ पर आपने डिवाइड बाय थ्री किया तो हर जगह बजटेड के केस में फाइव थ्री नाइन ज़ीरो आएगा। तो देखो five three nine zero, five three nine zero, five three nine zero. उसी तरीके से एक्चुअल का भी हमने क्या किया, इनको हमने डिवाइड बाय थ्री किया तो five thousand four forty four, तो तीनों जगह five thousand four forty four, four forty four और फोर फोर्टी थ्री, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा कैलकुलेशन हुआ तो मुझे क्या मिल जाएगा, टोटल कॉस्ट मिल जाएगा। ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर कंप्लीट होता है। क्वेश्चन टू में हमें बोला गया था आपको क्या बनानी है, आपको बनानी है रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर की रिपोर्ट, ठीक है। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर की रिपोर्ट के लिए आपको देखो क्या करना है, सिंपली वो भी आपको रिपोर्ट किसको देनी थी, शॉप सुपरिटेंडेंट को। तो आपने क्या किया, बजट टोटल एक्चुअल और वेरिएंस, यहाँ पर आपको तीन वर्टिकल कॉलम्स बनाने हैं और उसमें आपने देखो क्या किया, सबसे पहले मशीन शॉप लिया, बिकॉज देखो सुपरिटेंडेंट शॉप सुपरिटेंडेंट की जिम्मेदारी तीनों प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स थे, तो तीनों प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स आपने लिए, मशीन शॉप, फैब्रिकेशन और असेंबली। तो इसमें सिर्फ आपने तीन कॉस्ट ही लेने हैं जो कि प्राइम कॉस्ट है, जो फैक्ट्री से रिलेटेड है। तो machine shop, labour and utilities. तो ये क्या करते हैं ना, ये रिपोर्ट करते हैं वर्क मैनेजर को। इसका मतलब डायरेक्ट एक्सपेंसेस से रिलेटेड जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो शॉप सुपरिटेंडेंट की है, लेकिन उसके बाद जो फैक्ट्री ओवरहेड्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो वर्क मैनेजर की होगी। तो इसीलिए सिर्फ हमने ये तीन कॉलम्स ही लिए हैं, direct material labour utilities, direct labour material utilities. ये फिगर्स अभी आपने क्वेश्चन वन में कैलकुलेट की हुई है, बस वहाँ से उठानी है और यहाँ पुटअप करनी है। तीनों की अलग-अलग टोटल भी लेनी है और फाइनल आपको टोटल भी करके बतानी है ए बी सी की, ठीक है। यानी कि डिपार्टमेंट वाइज भी टोटल लेनी है और साथ ही साथ तीनों डिपार्टमेंट की मिलाकर भी टोटल लेनी है। इसी को कहा जाएगा रिपोर्ट, ठीक है। और एडवर्स आपका आ रहा है फाइनल। और नोट में देखो, as a shop superintendent office salaries and expenses included his salary also. It has been assumed that this that this are not controlled by him, hence not included. तो वो कह रहे हैं, देखो आप बोलोगे कि शॉप सुपरिटेंडेंट को हम सैलरी दे रहे थे तो वो भी हमें इसमें डालनी चाहिए थी इस रिस्पॉन्सिबिलिटी रिपोर्ट में, लेकिन वो क्या कह रहे हैं, उन्होंने अजम्पशन दिया है कि वो जो सैलरीज या एक्सपेंसेस है वो, अ, हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि वो उसके कंट्रोल में नहीं है, तो इसीलिए हमने उसको इस रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर में इंक्लूड नहीं किया है। अगर देखो आपको डायग्राम दिखाऊं तो फर्स्ट पैरा में हमें क्या दिया गया था, आपके इस प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी शॉप सुपरिटेंडेंट की है। फिर वो इनके साथ मिलकर वर्क मैनेजर को रिपोर्ट करता है। वर्क मैनेजर का काम क्या होता है, फैक्ट्री ओवरहेड से रिलेटेड। तो यहाँ तक यानी कि यहाँ पर जो खर्चे आएंगे डायरेक्ट मटेरियल, लेबर और यूटिलिटीज़ वाले, सिर्फ इन तीनों की जिम्मेदारी किसकी रहेगी, शॉप सुपरिटेंडेंट की रहेंगी। तो ना ही हमने उसमें फैक्ट्री ओवरहेड्स लिए, ना ही एडमिनिस्ट्रेशन और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स लिए, बिकॉज इनकी जिम्मेदारी सेलिंग एंड सेल्स मैनेजर की थी और इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वर्क्स मैनेजर की थी, तो इन दोनों को हमने नहीं लिया है। आई होप आपको समझ आया होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप इन्हें शेयर करें, दुआएं लें और दुआएं दें। Okay then, bye.